हेलो गाइज बिलकम बैक टू माई वीडियो न्यू वीडियो में आपका स्वागत है गाइज तो आईए हम आपको एक प्लांट के बारे में बताने जा रहे हूं जो प्लांट बिना धूप के वगर भी घर में सुरचित रहती है और बहुत ही अच्छे तरह से ग्रोथ करती है इसमें धूप जादा से जादा नहीं चाहिए ये पोधे बहुत ही अच्छे हैं आईए हम आपको दिखाने जा रहे है इस पोधे को तो आप इस पोधे को देखिए और समझे कि ये पोधे कौन सा पोध्या है और इन पोधे से क्या क्या आपको लाग मिलेंगे तो गाइज ये पोधे हैं Asnake's Plant, Asnake's Plant क्या मतलब हुआ कि घर में साप का प्लांट, ये प्लांट लगाने से घर में किसी परकार का कोई भी साप नही घुस पाते हैं, और इनका गंध से ही और इनको देखते ही वापस वो लोड जाते हैं, पीछे की ओव मुड जाते हैं, वो दूबारा क कोसिस नहीं करते हैं आगे बढ़ने के लिए तो यह है स्नेक्स प्लांट तो गैज यह देखिए हमने तो गेट के बाहर लगाई है और इनका कटिंग भी देखिए इस पत्य को काट करकर इस तरह से कटिंग लगाई थी और यह देखिए कितनी सारे इसके तनी जड़े निकल आ तो गैज यह देखिए असनेक्स प्लांट यह बहुत ही बड़े हो चुके हैं यह देखिए बिलकुल साप की तरह आपको देखने से लग रही है असनेक्स प्लांट का पत्ता इससी तरह से इसको लगाने से आपके घर में साप बिलकुल भी नहीं आएंगे तो यह पौधे आप अपने घर में जरूरों गाएं, मैंने इस पौधे को तो उगा कर रखी, आप तो देख सकते हूं मेरी वीडियो में, कि ये किस तरह से ग्रोध की है, और कितने बड़े बड़े पत्ते इनके, इनके पतियां तो एकदम चितकावर की तरह होती है, और मोटे मोटे आकार मे होती है, और ये कम से कम, दो से तिन हाथ की होती है गाई, ये पोधे, कपत्ते बहुत ही क्वीट लग रही है देखने से, अच्छे लग रहे है देखने से, और ये पोधे आप अपनी घर के अंदर भी लगा सकते हैं गाई, बिल्कुल नमी मिट्टी होना चाहिए, और ये अधिक मात्रे में देती है। इस पोधे को आप ऑक्सीजन के रूप में आप अपने रूम में अच्छी तरह से लगा कर इक गमले में रखें। ये पौधे लगाने से आपको oxygen बहुत ही अधिक मात्रे में मिलेंगे आपको कोई ऐसा problem नहीं होगी सास लेने से और भी आप खिड़की दर्वाजा रूम के अंदर रखोगे लगा कर ये पौधे खिड़की दर्वाजा बंद करके रखो तो ये oxygen बहुत ही अच्छे रहसे देते हैं और गाज इस पौधे के बारे में आपको इस जनकारी दे रही हूँ कि ये पौधे आप गरूम के अंदर अवस्त लगाएं ये कम मिट्टी और कम इस पौधे को लगाने से आप अधी एक महीना तक भी पानी नहीं दोगे गाज तो ये पौधे चलेंगे सुखेंगे नहीं क्योंकि और भी पौधे अनेक पौधे आप लगाते हो तो उसमें आपको पर डे एक बार ना एक बार पानी जरूर डालना होता है पर इसमें आप एक महीने तक पानी नहीं डालोगे गाज तो ये पौधे बिलकुल भी नहीं सुखे पौधे गाइज यह आपजनेक्स प्लांट को बविल्कुल बहुत ही अच्छे पौधे हैं और मैं आपको देखा रही हूँ इस पौधे को बहुत ही अच्छे तरह से मैंने घर के बाहर लगा कर रखी है तो मेरे घर में एक भी साप नहीं खुषती है एक भी के टानू भी नह पॉधे को आप घर में अवस्त लगाएं गाज और अधी मेरी वीडियो पसान्द आए तो मेरी वीडियो को लाइक से और सस्क्राइब करना ना भूले गाज बाइब